हेलो दोस्तों, गुड आफ्टरनून। स्वागत है आप सबका SHIVKRUPA CLASSES पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग RPF Constable व SI exam 2024 के आल शिफ्ट में पूछे सकने वाले most important static GK, GS, miscellaneous और करंट के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों, आपके एग्जाम्स में स्टैटिक जीके, जीएस, मिसलेनियस और करंट अफेयर्स के जितने भी टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जाने हैं उन सभी टॉपिक्स को कलेक्ट करके ए टू जेड एक एक क्वेश्चन व एक एक फैक्ट चुन चुन के डाला गया है। इसके अलावा आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम्स के प्रश्नों को भी शामिल किया गया है। साथ में एक्स्ट्रा फैक्ट को पूरी तरह से कवर करने का प्रयास किया गया है। तो दोस्तों, आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें। क्वेश्चंस कम सॉल्व होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें ताकि RPF Constable व SI exam 2024 में आप लोग स्टैटिक जीके, जीएस, मिसलेनियस और करंट के टॉपिक से अच्छे से अच्छा स्कोर कर सकें। ध्यान रखें दोस्तों, आपके एग्जाम में आपका पूरा स्टैटिक जीके यानी कि हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, पूरा आपका मिसलेनियस यानी विविध वाला चैप्टर, पूरा आपका जीएस यानी कि जनरल साइंस और करंट अफेयर्स, इन सभी टॉपिक्स का अच्छा खासा वेटेज है। पूरे 50 क्वेश्चंस आपके इन सभी टॉपिक से पूछे जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों, क्वेश्चंस को स्टार्ट करेंगे हम लोग जीके के टॉपिक से। पहला क्वेश्चन है हमारा, जनगणना 2011 के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व कितना है? करेक्ट आंसर होगा 382 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। फर्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा किस टॉपिक से लगा हुआ है? जनगणना 2011 से यानी कि सेंसस 2011 से, जो कि आपका सुपर टॉपिक है, ट्रेंडिंग टॉपिक है, एवरग्रीन टॉपिक है। आपके हर शिफ्ट में दोस्तों यहाँ से क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो जितने भी फैक्ट निकल सकते हैं ए टू जेड बेसिक से लेकर सब कुछ पूरी तरह से कंप्लीट करके सीट आपके सामने लगा दी गई है। अगर इस सीट को आप लोग अच्छे से प्रिपेयर रखते हैं, इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में किसी भी ट्रेंड से पूछे जाते हैं, ना क्वेश्चन आपसे मिस होंगे और ना ही क्वेश्चन आपसे गलत होंगे। तो चलिए दोस्तों, इस सुपर टॉपिक्स को हम लोग पूरी तरह से कंप्लीट करना शुरू करते हैं। क्वेश्चन था हमारा, जनगणना 2011 के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व कितना है? करेक्ट आंसर होगा 382 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। अब चलिए दोस्तों, इस सीट को थोड़ा सा अपने सामने करते हैं। देखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के जरिए इस टॉपिक को पूरी तरह से कंप्लीट किया गया है। पहला पॉइंट है हमारा, भारत में जनगणना की शुरुआत 1872 में लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में हुई थी। नेक्स्ट, भारत में नियमित जनगणना की शुरुआत 1881 में लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में हुई थी। आगे बढ़ेंगे, स्वीडन 1749 में पहली बार आधुनिक विश्व में जनगणना कराने वाला देश है और अमेरिका 1790 में 10 के जनगणना की शुरुआत कराने वाला देश है। स्वतंत्र भारत की पहली जनगणना 1951 में हुई थी। पूरी तरह से आप प्रिपेयर रहेंगे। आगे बढ़िएगा, पॉइंट है आपका 2011 की जनगणना की भारत की 15वीं जनगणना और स्वतंत्र भारत की 7वीं जनगणना थी। नेक्स्ट, 2011 की जनगणना का आदर्श हुआ कि हमारी जनगणना हमारा भविष्य। आगे बढ़ेंगे, 2011 की जनगणना के समय जनगणना आयुक्त तो डॉक्टर सी चंद्रमौली थे और 2011 की जनगणना की अनुमानित लागत 2200 करोड़ थी। पूरी तरह से आप प्रिपेयर रहेंगे। आगे बढ़ेंगे दोस्तों थोड़ा सा, अगला पॉइंट है आपका 2001 से लेकर 2021 ईस्वी के बीच भारत की जनसंख्या की दशकीय वृद्धि तो 17.7 परसेंट रही। इस फैक्ट को आप लोग रट के रखेंगे। नेक्स्ट 1911 से 1921 ईस्वी के दौरान भारत में जनसंख्या की दशकीय वृद्धि तो ऋणात्मक रही, कितना? Minus zero point three one percent. और यह भारत की जनगणना के इतिहास में पहली बार हुआ, जिस कारण 1921 ईस्वी को महान विभाजक वर्ष यानी कि year of the great divide कहा जाता है। पूरी तरह से आप प्रिपेयर रहेंगे। अब ये यहाँ तक दोस्तों आपकी बेसिक चीज़ें थी। अब जनगणना 2011 से जो डाटा निकल के आया उसको आप लोग पूरी तरह से कंप्लीट करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। पहला पॉइंट देखिएगा, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या तो एक अरब इक्कीस करोड़ आठ लाख चौवन हजार नौ सौ सतहत्तर, यानी कि एक रूप में कहा जाए तो 121 करोड़ है, जो कि विश्व की कुल जनसंख्या का 17.5 परसेंट है। इस डाटा को आप रट के रखेंगे। नेक्स्ट 2011 की जनगणना के अनुसार इनमें पुरुष जनसंख्या की बात की जाए तो 51.47 परसेंट एवं महिलाओं की बात की जाए तो 41.53 परसेंट थी। नेक्स्ट 2011 की जनगणना के अनुसार देश की कुल जनसंख्या में शहरी जनसंख्या तो 31.2 परसेंट एवं ग्रामीण जनसंख्या 68.8 परसेंट थी। आगे बढ़ेंगे, 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य तो उत्तर प्रदेश है एवं न्यूनतम जनसंख्या वाला राज्य वो सिक्किम है। अब यही चीजें आप लोग केंद्र शासित प्रदेश में देखेंगे तो 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश तो दिल्ली है एवं न्यूनतम दस जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश तो लक्षद्वीप है। क्रम से आप लोगों को पूरी तरह से प्रिपेयर रखने होंगे। आगे बढ़ेंगे दोस्तों, अगला पॉइंट देखिएगा आप लोग क्या है, 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक दशकीय जनसंख्या वृद्धि वाला राज्य तो मेघालय है, कितना यहाँ का 27.95 परसेंट एवं न्यूनतम दस के वृद्धि वाला राज्य तो नागालैंड है, कितना यहाँ का माइनस जीरो पॉइंट सिक्स परसेंट। अब यही चीजें आप लोग केंद्र शासित प्रदेश में देखेंगे तो 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक दशकीय जनसंख्या वृद्धि वाला केंद्र शासित प्रदेश दादरा एवं नगर हवेली है, कितना यहाँ का 55.9 परसेंट एवं न्यूनतम दस के वृद्धि वाला केंद्र शासित प्रदेश और लक्षद्वीप है, कितना यहाँ का 6.3 परसेंट। आगे बढ़ेंगे, अगला पॉइंट क्या कह रहा है दोस्तों, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व तो तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है, रट के रखेंगे। आप सबसे पहले राज्य में कवर कीजिए तो 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य वो बिहार है, कितना यहाँ का 1106 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर एवं न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य वो अरुणाचल प्रदेश है, कितना यहाँ का केवल 17, ध्यान रखेंगे। अब यही चीजें आप लोग केंद्र शासित प्रदेश में देखेंगे तो 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश वो दिल्ली है, कितना यहाँ का 11,320 एवं न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश वो अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, कितना यहाँ का केवल 46। पूरी तरह से आपको प्रिपेयर रखनी है। हम आपको बताना चाहेंगे दोस्तों, जो भी टॉपिक्स हमारे द्वारा उठाए जाते हैं उनको हर ट्रेंड से वहीं पे पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया जाता है। इसके लिए मुझे कितने भी बुक्स से दोस्तों मटेरियल का कलेक्शन क्यों ना करना पड़े। एक बात बताना चाहेंगे दोस्तों, आपके एग्जाम्स में जो पूरे 50 क्वेश्चंस का वेटेज है, जिसमें आपका पूरा स्टेटिक जीके आएगा, पूरा आपका मिसलेनियस आएगा, पूरा आपका जीएस आएगा और पूरा आपका करंट आएगा। इनके पूरे पाठ्यक्रम को हमारे द्वारा 28 पीडीएफ में पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया गया है। ये पीडीएफ अभ्यर्थियों को दिए जा रहे हैं। अगले पॉइंट की ओर चलेंगे। क्या कह रहा है दोस्तों, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का लिंगानुपात, तो सबसे पहले लिंगानुपात नौ सौ तिरालीस है, इसको ध्यान रखेंगे। अब राज्य में देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक लिंगानुपात वाला राज्य तो केरल है, कितना है का एक हजार चौरासी, एवं न्यूनतम लिंगानुपात वाला राज्य वो हरियाणा है, कितना यहाँ का केवल आठ सौ उन्यासी। अब यही चीजें आप लोग केंद्र शासित प्रदेश में कवर करेंगे। तो 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक लिंगानुपात वाला केंद्र शासित प्रदेश वो पुदुचेरी, कितना यहाँ का एक हजार सैंतीस, एवं न्यूनतम लिंगानुपात वाला केंद्र शासित प्रदेश वो दमन एवं दीव है, कितना यहाँ का केवल छह सौ अट्ठारह। पूरी तरह से आपको प्रिपेयर करके चलने हैं। अब देखिएगा दोस्तों, एक इंपॉर्टेंट नोट लगा है। हम सबसे पहले हर डाटा का दोस्तों जो हमें यहाँ पे सॉल्व करने हैं उनका डेफिनेशन दे दिए हैं। डेफिनेशंस के बाद में दोस्तों सबसे पहले भारत का पूरा बता दिया गया है डाटा, उसके बाद में किस राज्य में ज़्यादा है, किस राज्य में कम है, फिर केंद्र शासित प्रदेश। इस तरह से दोस्तों क्रम से सारी चीजें यहाँ पे जनगणना 2011 को कंप्लीट की गई है। नोट देखिएगा क्या कह रहा है, जन्म से लेकर छह वर्ष की आयु तक प्रति एक हजार बालकों की संख्या की तुलना में इसी आयु वर्ग में बालिकाओं की संख्या के अनुपात को शिशु लिंगानुपात कहा जाता है। यानी अब हम लोग दोस्तों शिशु लिंगानुपात को कंप्लीट करने वाले हैं। तो सबसे पहले भारत का आप शिशु लिंगानुपात देख लीजिए कितना है, नौ सौ उन्नीस है। अब राज्य में कवर करेंगे तो 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात वाला राज्य वो अरुणाचल प्रदेश है, कितना यहाँ का नौ सौ बहत्तर, एवं न्यूनतम शिशु लिंगानुपात वाला राज्य हरियाणा है, कितना यहाँ का आठ सौ चौंतीस। अब केंद्र शासित प्रदेश में देखिए तो 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात वाला केंद्र शासित प्रदेश वो अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, कितना यहाँ का नौ सौ अड़सठ, एवं न्यूनतम शिशु लिंगानुपात वाला केंद्र शासित प्रदेश वो दिल्ली है, कितना यहाँ का आठ सौ इकहत्तर। ध्यान रखेंगे आप लोग। आगे बढ़िएगा दोस्तों, अगला आपका नोट क्या कह रहा है, सात वर्ष और उससे अधिक का जो व्यक्ति किसी भाषा को समझ सकता हो और उसे लिख या पढ़ सकता हो साक्षर कहलाता है। यानी अब हम लोग दोस्तों साक्षरता यानी कि लिटरेसी को कवर करने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले भारत की साक्षरता दर देखेंगे तो 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की साक्षरता दर 74.04% है। अब चलिए स्टेट यानी राज्य में देखिए तो 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का सर्वाधिक साक्षरता वाला राज्य केरल है, कितना यहाँ का 94%, एवं न्यूनतम साक्षरता वाला राज्य बिहार है, कितना यहाँ का 61.8%। अब यही चीजें हम लोग दोस्तों यूटी यानी केंद्र शासित प्रदेश में कंप्लीट करेंगे। तो 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता वाला केंद्र शासित प्रदेश वो लक्षद्वीप है, कितना यहाँ का 91.8%, एवं न्यूनतम साक्षरता वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है, दादरा एवं नगर हवेली, कितना यहाँ का 76.2%। क्रम से आप लोग पूरी तरह से कंप्लीट करेंगे ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहो दोस्तों। पीडीएफ में भी सब कुछ पूरी तरह से इसे कंप्लीट किया, फुल कलर में दोस्तों आपका पीडीएफ आएगा। आगे बढ़िएगा, पॉइंट है आपका 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वाला राज्य वो हिमाचल प्रदेश है, कितना है? 90 परसेंट। ये न्यूनतम ग्रामीण जनसंख्या वाला राज्य गोवा है, कितना है का? 37.8 परसेंट। अगला डाटा क्या कह रहा है? 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का सर्वाधिक शहरी जनसंख्या वाला राज्य वो गोवा है 62.2 परसेंट। ये न्यूनतम शहरी जनसंख्या वाला राज्य वो हिमाचल प्रदेश है, कितना यहाँ का? 10 परसेंट। यानी दोनों तरह से दोस्तों क्रम से सबसे ज्यादा और सबसे कम डाटा को एक साथ कंप्लीट कर लिया गया है। आगे बढ़ेंगे, पॉइंट आपका क्या कह रहा है? 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का सर्वाधिक शहरी जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश वो दिल्ली है, कितना है? 97.5 परसेंट। एवं न्यूनतम शहरी जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश वो अंडमान निकोबार द्वीप समूह, कितना है का? 37.7 परसेंट। आगे बढ़िएगा, पॉइंट कह रहा है 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में अनुसूचित जात को आप लोग कवर कर रहे हैं यानी एससी की, तो कुल संख्या कितनी है सबसे पहले 20.14 करोड़। अब ध्यान रखेंगे, अब स्टेट या किसमें सबसे ज्यादा निवास करती है ये कवर करेंगे। तो 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का सबसे ज्यादा अनुसूचित जाति यानी एससी जनसंख्या वाला राज्य केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश है। अब प्रतिशत में देख लीजिए, तो 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे ज्यादा अनुसूचित जाति यानी एससी जनसंख्या प्रतिशतता वाला राज्य केंद्र शासित प्रदेश तो पंजाब है, कितना यहाँ का? 31.9 परसेंट। एक इंपॉर्टेंट नोट इसी के साथ देखेंगे दोस्तों, 2011 की जनगणना के अनुसार नागालैंड हो गया, अरुणाचल प्रदेश, लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कोई भी अनुसूचित जाति की यानी कि एससी निवास नहीं करती है, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग अगले डाटा की ओर। अगला डाटा आपका क्या कह रहा है दोस्तों, 2011 की जनगणना के अनुसार देश में अनुसूचित जनजाति यानी एसटी की बात हो रही कि कुल संख्या पहले देख लीजिए कितनी है, तो 10.43 करोड़। अब देख लीजिए किस राज्य के शासित प्रदेश में ज्यादा है, तो 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का सबसे ज्यादा अनुसूचित जनजाति जनसंख्या वाला राज्य के शासित प्रदेश तो मध्य प्रदेश है। प्रतिशत में देख लीजिए तो 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे ज्यादा अनुसूचित जनजाति यानी एसटी जनसंख्या प्रतिशतता वाला राज्य के शासित प्रदेश तो लक्षद्वीप है, कितना यहाँ का? 94.8 परसेंट। इसको यहाँ तक आप लोग कंप्लीट रखेंगे। एक इंपॉर्टेंट नोट देखिए, 2011 की जनगणना के अनुसार पंजाब हो गया, हरियाणा हो गया, दिल्ली हो गया, चंडीगढ़ और पुदुचेरी में कोई भी अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी निवास नहीं करती, पूरी तरह से आप ध्यान रखेंगे। अब चलिए दोस्तों 2021 की जनगणना जो होने वाली है अभी तक हो नहीं पाई है, लेकिन कभी भी की जाएगी तो वो 2021 की जनगणना के नाम से ही जानी जाएगी और ये जनगणना 2025 में करवाई जाएगी। इससे जो फैक्ट निकलते हैं उसको भी आप लोग कंप्लीट करेंगे। तो क्या है 2021 की जो जनगणना होगी, सबसे पहले दोस्तों सोलहवीं जनगणना होगी और इसके जनगणना आयुक्त हैं श्री विवेक जोशी। नेक्स्ट 2021 की जनगणना का आदर्श वाक्य जन भागीदारी से जन कल्याण रखा गया है और 2021 की जनगणना भारत में पहली बार डिजिटल जनगणना होगी। पूरी तरह से आपको सब कुछ प्रिपेयर करके चलने हैं। आगे बढ़ेंगे दोस्तों, थोड़ा सा पीडीएफ के बारे में बात होगी, पुनः हम लोग अगले टॉपिक्स को कंप्लीट करेंगे। देखिएगा दोस्तों, एसएससी ऑल एग्जाम्स और रेलवे ऑल एग्जाम्स का ऑल इन वन नया वर्जन कंबाइंड पीडीएफ दोस्तों हमारे द्वारा पूरी तरह से प्रिपेयर किया गया है। कारण ये दोस्तों हम जानते हैं कि एसएससी में भी और रेलवे में भी आपकी बहुत सारी वैकेंसी लग चुकी है, कई वैकेंसी का आपका दोस्तों टीयर टू भी लग चुका है और बहुत सारी वैकेंसीज का दोस्तों आपका एग्जाम डेट भी लग चुका है। तो हम चाहते हैं दोस्तों एसएससी और रेलवे के लिए आपको अलग अलग वैकेंसीज के लिए अलग अलग पीडीएफ लेने की आवश्यकता ना पड़े, इसलिए इसे दोस्तों डिटेल में पूरी तरह से प्रिपेयर किया गया है। इस पीडीएफ को बनाने में दोस्तों आपके एसएससी और रेलवे के विभिन्न एग्जाम्स के प्रीवियस ईयर एग्जाम्स के क्वेश्चंस को भी पूरी तरह से एनालाइज किया गया, वह वहाँ से भी दोस्तों मोस्ट क्वेश्चंस को कलेक्ट किया गया है। इसके अलावा दोस्तों आपके क्वेश्चंस को वेटेज को, उनके लेवल के व उनके ट्रेंड को भी पूरी तरह से ध्यान में रखा गया है। इसमें दोस्तों आपका पूरा साइंस का भी स्पेशल पीडीएफ आएगा, यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो का पूरा आपका स्टेटिक जीके और मिसलेनियस यानी हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी और दोस्तों इकोनॉमिक्स और दोस्तों आपका विविध का भी स्पेशल पीडीएफ आएगा, पूरा आपका करंट का भी स्पेशल पीडीएफ आएगा। वैकेंसीज की बात की जाए तो आप जानते हैं दोस्तों सीजीएल टीयर वन आपका समाप्त हो चुका है, टीयर टू की तैयारी है, एमटीएस आपका समाप्त हो चुका है, जीडी आपकी लग चुकी है, RPF constable एस एग्जाम 2024 जिसमें पूरे 50 क्वेश्चंस का ऐसे वेटेज है, इसका भी एग्जाम डेट लग चुका है, एलपी है, टेक्नीशियन है, एनटीपीसी ग्रुप डी है। इनमें से किसी भी वैकेंसीज में अच्छी फाइट के लिए आप इस पीडीएफ को परचेज कर सकते हैं। मात्र हंड्रेड रुपीज़ इसकी पेड फीस रखी गई है। व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने जहां पर आप जुड़कर पीडीएफ ले सकते हैं। बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग अगले टॉपिक्स की ओर। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने है, देखेंगे किस टॉपिक से रखा गया है। क्वेश्चन है हमारा, किस पंचवर्षीय योजना के दौरान इसरो की स्थापना हुई थी? करेक्ट आंसर होगा चौथी पंचवर्षीय योजना। क्वेश्चन का टॉपिक क्या दोस्तों? भारत की पंचवर्षीय योजनाएं आपका super topic, trending topic, evergreen topic. आप जानते हैं दोस्तों बहुत सारे क्वेश्चंस, बहुत सारे फैक्ट यहाँ से निकलते हैं जो कि आपके एग्जाम में कंटिन्यू पूछे जाते हैं। तो सब कुछ पूरी तरह से कलेक्ट करके ए टू जेड सीट आपके सामने लगा दी गई है। अगर इस सीट को आप अच्छे से प्रिपेयर करके चलते हैं तो दोस्तों पंचवर्षीय योजना से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में किसी भी ट्रेंड से पूछे जाते हैं, ना क्वेश्चन आपसे मिस होंगे और ना ही एग्जाम में आपको तुक्का लगाना पड़ेगा। इसी में से दोस्तों आपके एग्जाम्स में ऑलरेडी क्वेश्चंस बनते रहते हैं और कंटिन्यू रिपीट होते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों इस सुपर टॉपिक्स को हम लोग पूरी तरह से कंप्लीट करना शुरू करते हैं। क्वेश्चन था हमारा, किस पंचवर्षीय योजना के दौरान इसरो की स्थापना हुई थी? करेक्ट आंसर होगा चौथी पंचवर्षीय योजना। टॉपिक है दोस्तों आपका भारत की पंचवर्षीय योजना है। चलिए इस सीट को थोड़ा सा अपने सामने करते हैं, देखिएगा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के जरिए इस टॉपिक को ए टू जेड यानी बेसिक से लेकर सब कुछ पूरी तरह से कंप्लीट किया गया है। पहला पॉइंट है हमारा, भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा सन उन्नीस सौ इक्यावन में देश में आर्थिक विकास को गति देने के लिए पंचवर्षीय योजना शुरू की गई थी। नेक्स्ट, भारत की पहली पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन में शुरू हुई थी। नेक्स्ट, पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा भारत में पंचवर्षीय योजना की अवधारणा पेश की गई थी। आगे बढ़ेंगे, भारत ने रूस देश से पंचवर्षीय योजना को अपनाया था। जोसेफ स्टालिन प्रथम व्यक्ति थे जिन्होंने सोवियत संघ में वर्ष 1928 में पंचवर्षीय योजना को लागू किया था और पंचवर्षीय योजना बनाने का मुख्य कार्य प्लानिंग कमीशन यानी कि योजना आयोग का था, आप लोग जानते होंगे। तो योजना आयोग की बात हुई है तो यहाँ से भी दोस्तों क्वेश्चंस बनते हैं, इसको आप कवर कीजिए पहले।
पहला पॉइंट है योजना आयोग का गठन 15 मार्च 1950, ध्यान रखेंगे डेट के साथ को। दोस्तों केंद्रीय मंत्रिमंडल के एक प्रस्ताव द्वारा हजारों बार पूछा गया है, इसका गठन किया गया था। योजना आयोग एक संवैधानिक संस्था नहीं है और योजना आयोग के प्रथम अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू एवं पहले उपाध्यक्ष गुलजारी लाल नंदा थे। यहाँ तक सबको दोस्तों आप लोगों को पूरी तरह से प्रिपेयर करके रखने हैं, ये आपकी बेसिक चीजें थी। आप चलिए यहाँ से दोस्तों आपका भारत की पंचवर्षीय योजनाएं स्टार्ट होती हैं। देखिएगा टॉपिक है आपका भारत की पंचवर्षीय योजनाएं। बात करते हैं दोस्तों प्रथम पंचवर्षीय योजना की, तो इसकी अवधि की बात की जाए एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर इकतीस मार्च उन्नीस सौ छप्पन तक। मॉडल की बात की जाए तो हेराड डोमर मॉडल पर आधारित थी। मुख्य उद्देश्य था इसका कृषि विकास। थोड़ा सा नोट देखिए दोस्तों, इस योजना काल के दौरान कई बड़ी सिंचाई परियोजनाएं लगाई गई, जैसे भाखड़ा नांगल परियोजना, दामोदर नदी घाटी परियोजना और ब्यास परियोजना। ये सारे क्वेश्चंस दोस्तों हजारों हजार बार पूछे गए हैं, ध्यान रखेंगे। चलते हैं द्वितीय पंचवर्षीय योजना की ओर। समाधि की बात की जाए एक अप्रैल उन्नीस सौ छप्पन से लेकर इकतीस मार्च उन्नीस सौ इकसठ तक। मॉडल की बात की जाए तो पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी। मुख्य उद्देश्य था इसका औद्योगिक विकास। नोट देखिए दोस्तों, द्वितीय पंचवर्षीय योजना के दौरान अनेक महत्वपूर्ण बृहद उद्योग जैसे राउरकेला, भिलाई व दुर्गापुर क्रमशः लगा हुआ, ध्यान देंगे, जर्मनी, रूस और ब्रिटेन के सहयोग से स्थापित किए गए थे। द्वितीय पंचवर्षीय योजना के दौरान भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था का विकल्प चुना गया था। पूरी तरह से किसी भी फैक्ट को दोस्तों आपको इसमें से मिस करके नहीं चलने, ध्यान दीजिएगा। चलते हैं तृतीय पंचवर्षीय योजना की ओर। मुख्य उद्देश्य की बात की जाए इसके दोस्तों तो आत्मनिर्भरता, कृषि मुद्दों का विकास। अब यहाँ से मोस्ट आपके क्वेश्चन निकलते हैं। पहला पॉइंट देखिएगा, तृतीय पंचवर्षीय योजना अपने उद्देश्य को प्राप्त करने में असफल रही, इसीलिए इसे एक असफल योजना माना जाता है। ये भी हजारों बार पूछा गया है, जिसके मुख्य कारण थे भारत चीन युद्ध उन्नीस सौ बासठ, भारत पाक युद्ध उन्नीस सौ पैंसठ तथा भूतपूर्व सूखा उन्नीस सौ छियासठ। नेक्स्ट, तृतीय पंचवर्षीय योजना की असफलता के बाद सरकार को योजना अवकाश कब कब, तो उन्नीस सौ छियासठ से लेकर सड़सठ, सड़सठ से लेकर अड़सठ और अड़सठ से लेकर उनहत्तर की घोषणा करनी पड़ी। और इस अवधि में तीन वार्षिक योजनाएं तैयार की गई थी। हजारों बार पूछे गए क्वेश्चन आइए। और हरित क्रांति की शुरुआत दोस्तों तृतीय पंचवर्षीय योजना के दौरान हुई थी, ये भी आपको पूरी तरह से प्रिपेयर करके चलने हैं। चौथी पंचवर्षीय योजना की बात की जाए मॉडल दोस्तों तो डी आर गाडगिल मॉडल पर आधारित थी। मुख्य उद्देश्य था इसका स्थिरता के साथ आत्मनिर्भरता एवं कृषि तथा सिंचाई पर महत्व। अब तीन क्वेश्चन यहाँ से सुपर निकलते हैं। पहला है, किस पंचवर्षीय योजना में चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था, तो चौथी पंचवर्षीय योजना थी। नेक्स्ट, किस पंचवर्षीय योजना में भारत में कृषि वृद्धि दर सर्वाधिक रही, तो भी चौथी पंचवर्षीय योजना थी। और किस पंचवर्षीय योजना के दौरान इसरो की स्थापना हुई थी, तो भी चौथी पंचवर्षीय योजना ही थी। सब कुछ आपको पूरी तरह से प्रिपेयर रखने है। बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग पांचवी पंचवर्षीय योजना की ओर। पांचवी पंचवर्षीय योजना की बात की जाए दोस्तों, मुख्य उद्देश्य इसका गरीबी उन्मूलन और आत्मनिर्भरता पर बल। अब दो क्वेश्चन आपके यहाँ से सुपर निकलते हैं। पहला है, किस पंचवर्षीय योजना में पहली बार गरीबी हटाओ का नारा दिया गया, तो पांचवी पंचवर्षीय योजना ही। हजारों बार पूछा गया क्वेश्चन है, आप लोग जानते हैं। नेक्स्ट, कौन सी पंचवर्षीय योजना जो केवल चार वर्ष ही चली थी, तो भी पांचवी पंचवर्षीय योजना ही थी। छठी पंचवर्षीय योजना देखिएगा दोस्तों, समयावधि उन्नीस सौ अस्सी से उन्नीस सौ पचासी, मुख्य उद्देश्य था गरीबी उन्मूलन और रोजगार में वृद्धि। अब नोट देखिएगा, पहला पॉइंट है, किस पंचवर्षीय योजना में समन्वित ग्रामीण विकास कार्यक्रम शुरू हुआ था? तो भी छठी पंचवर्षीय योजना थी। नेक्स्ट, छठी पंचवर्षीय योजना के दौरान जनसंख्या वृद्धि को नियंत्रित करने के लिए दोस्तों परिवार नियोजन कार्यक्रम शुरू किया गया था, ध्यान रखेंगे। और छठी पंचवर्षीय योजना के दौरान ही शिवरामन समिति जरूर ध्यान रखेंगे कि सिफारिश पर क्या, तो दोस्तों उन्नीस सौ बयासी में राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक यानी कि नाबार्ड की स्थापना की गई थी। पूरी तरह से आपको प्रिपेयर करके चलने हैं। आगे बढ़ेंगे, बात की जाए सातवीं पंचवर्षीय योजना की दोस्तों, तो समाधि थी इसकी उन्नीस सौ पचासी से उन्नीस सौ नब्बे। मुख्य उद्देश्य जरूर ध्यान रखिए, रोजगार, शिक्षा तथा जन स्वास्थ्य का विकास। आठवीं पंचवर्षीय योजना की बात की जाए, समाधि थी इसकी उन्नीस सौ बानबे से सत्तानबे, मुख्य उद्देश्य था मानव संसाधन का विकास। नौवीं पंचवर्षीय योजना की बात की जाए दोस्तों, तो इसकी समाधि थी उन्नीस सौ सत्तानबे से दो हज़ार दो, मुख्य उद्देश्य था इसका न्यायपूर्ण वितरण एवं समानता के साथ विकास। सब कुछ आपको पूरी तरह से प्रिपेयर करके चलने हैं। आगे बढ़ेंगे दोस्तों, दसवीं पंचवर्षीय योजना की बात की जाए, समाधि थी इसकी दो हज़ार दो से दो हज़ार सात, मुख्य उद्देश्य था गरीबी और बेरोजगारी को समाप्त करना एवं अगले दस वर्षों में प्रति व्यक्ति आय को दोगुनी करना। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की बात की जाए तो समाधि थी इसकी दो हज़ार सात से दो हज़ार बारह, मुख्य उद्देश्य था तीव्रतम एवं समावेशी विकास। बारहवीं पंचवर्षीय योजना की बात की जाए, समाधि थी दो हज़ार बारह से दो हज़ार सत्रह, मुख्य उद्देश्य था इसका तीव्र समावेशी एवं सतत विकास। इसके बाद में आप लोग जानते हैं दोस्तों कि पंचवर्षीय योजनाएं समाप्त कर दी गई, उसके स्थान पर दोस्तों एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह को ही नीति आयोग का गठन कर दिया गया था। वर्तमान में दोस्तों नीति आयोग के सीईओ और उपाध्यक्ष कौन है, ये आप लोग कमेंट करके जरूर बताएंगे। पीडीएफ के लिए दोस्तों ये हमारा व्हाट्सअप नंबर लगा हुआ है। बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग अगले टॉपिक्स की ओर। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने है, देखेंगे किस टॉपिक से रखा गया है। क्वेश्चन है हमारा, तेरह स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का सुझाव किस समिति ने दिया था? करेक्ट आंसर होगा बलवंत राय मेहता समिति ने। क्वेश्चन का टॉपिक क्या दोस्तों? पंचायती राज व्यवस्था। ये भी आपका super topic, trending topic, evergreen topic. बहुत सारे क्वेश्चंस, बहुत सारे फैक्ट यहाँ से निकलते हैं दोस्तों, जो कि आपके एग्जाम में कंटिन्यू पूछे जाते हैं। तो सब कुछ पूरी तरह से दोस्तों कलेक्ट करके सीट आपके सामने लगा दी गई है। अगर इस सीट को आप अच्छे से प्रिपेयर रखते हैं तो पंचायती राज व्यवस्था से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में किसी भी ट्रेंड से आते हैं, ना क्वेश्चन आपसे मिस होंगे और ना ही एग्जाम में दोस्तों आपको तुक्का लगाना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों इस सुपर टॉपिक्स को हम लोग पूरी तरह से कंप्लीट करना शुरू करते हैं। क्वेश्चन था हमारा, त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का सुझाव किस समिति ने दिया? करेक्ट आंसर होगा बलवंत राय मेहता समिति ने। अब देखिएगा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के जरिए सारी चीजें पूरी तरह से कलेक्ट की गई हैं। पहला पॉइंट है हमारा, पंचायती राज व्यवस्था भारत में स्थानीय स्वशासन का एक विकेंद्रीकृत रूप है। यह ग्रामीण समुदाय को सशक्त बनाने और जमीनी स्तर पर लोकतंत्र को बढ़ावा देने के लिए पेश की गई थी। पूरी तरह से आप प्रिपेयर रहेंगे। अब चलेगा दोस्तों, पंचायती राज व्यवस्था के तीन स्तर होते हैं। सबसे पहले इसको कलेक्ट कीजिए। तो पॉइंट है आपका, पंचायती राज व्यवस्था में तीन स्तर होते हैं। सबसे पहले ग्राम पंचायत, फिर पंचायत समिति और फिर जिला परिषद। अब यहाँ से एक एक दोस्तों फैक्ट को आप लोग कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करेंगे। देखिएगा, पहला पॉइंट है हमारा, भारत में प्रतिवर्ष 24 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस मनाया जाता है। इस दिवस का मुख्य उद्देश्य स्थानीय शासन के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। नेक्स्ट, पंचायती राज व्यवस्था को तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया था। नेक्स्ट, पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर जिले से आरंभ की गई थी। आगे बढ़ेंगे, त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का सुझाव बलवंत राय मेहता समिति ने दिया था। नेक्स्ट, संविधान की ग्यारहवीं सूची में इसका वर्णन है दोस्तों। इसमें टोटल उनतीस कार्यों को शामिल किया गया है और लॉर्ड रिपन को भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक माना जाता है। सब कुछ आप पूरी तरह से प्रिपेयर रखेंगे। जो भी टॉपिक्स उठाए जाते हैं दोस्तों, बेसिक से लेकर सब कुछ वहीं पे पूरी तरह से उसको कलेक्ट कर दिया जाता है। आगे आगे बढ़ेंगे दोस्तों, चार क्वेश्चन सबसे पहले आप लोग यहाँ से कलेक्ट कीजिए। पहला है, ग्राम पंचायत की स्थापना का प्रावधान भारतीय संविधान के किस भाग में? तो भाग चार में है। नेक्स्ट, ग्राम पंचायत की स्थापना का प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में? तो अनुच्छेद चालीस में है। नेक्स्ट, बलवंत राय मेहता समिति का गठन कब किया गया था? उन्नीस सौ सत्तावन में। और पंचायती राज की सूची के अंतर्गत आता है तो राज्य सूची का विषय ध्यान रखेंगे आप लोग। अब पंचायती राज व्यवस्था से जुड़ी जितने भी दोस्तों समितियों का गठन किया गया था उनको आप लोग पूरी तरह से कलेक्ट करेंगे। देखिएगा, पंचायती राज व्यवस्था से जुड़ी महत्वपूर्ण समितियां पूरी तरह से कलेक्ट रखेंगे, प्रिपेयर रखेंगे। अलग अलग ट्रेंड से सारी चीजें पूछी जाती हैं। पहले दोस्तों हनुमंत राय समय हनुमंत राव समिति गठित की गई थी उन्नीस सौ तिरासी में, यह भी पंचायती राज व्यवस्था से रिलेटेड है। जी बी के राव समिति जो कि गठित की गई थी उन्नीस सौ पचासी में, ये भी पंचायती राज व्यवस्था से रिलेटेड है। एल एम सिंघवी समिति गठित की गई थी उन्नीस सौ छियासी में, ये भी पंचायती राज व्यवस्था से रिलेटेड है। बलवंत राय मेहता समिति आप लोग जानते हैं गठित की गई थी उन्नीस सौ सत्तावन में। अशोक मेहता समिति भी गठित की गई थी उन्नीस सौ सतहत्तर में, ये भी पंचायती राज व्यवस्था से रिलेटेड है। और थुंगन समिति जो कि उन्नीस सौ नवासी में गठित की गई थी, ये भी पंचायती राज व्यवस्था से रिलेटेड है, ध्यान रखेंगे। अब चार क्वेश्चन और आप कलेक्ट कीजिए ताकि ये टॉपिक दोस्तों आपका अच्छे से क्लियर हो सके। देखिएगा, पहला पॉइंट क्वेश्चन है आपका, ग्राम पंचायत की आय का मुख्य स्रोत क्या है? तो मेला एवं बाजार कर। नेक्स्ट, पंचायती राज प्रणाली किस पर आधारित है? तो सत्ता के विकेंद्रीकरण पर। नेक्स्ट, कौन पंचायती राज संस्थाओं के निर्वाचन के लिए उत्तरदायी? तो राज्य निर्वाचन आयोग। और द्विस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का सुझाव किसने दिया था? तो अशोक मेहता समिति ने दिया था, ध्यान रखेंगे। पीडीएफ के लिए व्हाट्सअप नंबर हमारा लगा हुआ है। बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग अगले टॉपिक्स की ओर। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने है, देखेंगे किस टॉपिक से रखा गया है। क्वेश्चन है हमारा, बंगाल का प्रथम गवर्नर कौन था? करेक्ट आंसर होगा लॉर्ड क्लाइव। टॉपिक क्या है दोस्तों आपके क्वेश्चन का? भारत के गवर्नर एवं गवर्नर जनरल तथा वायसराय। आपका हिस्ट्री का भी टॉपिक है, पॉलिटी का भी टॉपिक है। बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ से बनते हैं दोस्तों जो कि आपके एग्जाम में कंटिन्यू पूछे जाते हैं। आपके पाठ्यक्रम को पूरी तरह से प्रिपेयर करके हर टॉपिक्स को आपके पीडीएफ में दोस्तों ऐड कर दिया गया है, जहां जहां से आपके एग्जाम्स में क्वेश्चंस बनने हैं। तो चलिए दोस्तों, कंप्लीट सीट आपके सामने लगी हुई है, हम लोग इसको अच्छे से प्रिपेयर करना शुरू करते हैं। क्वेश्चन था हमारा, बंगाल का प्रथम गवर्नर कौन था? करेक्ट आंसर होगा लॉर्ड क्लाइव। टॉपिक है हमारा भारत के गवर्नर एवं गवर्नर जनरल तथा वायसराय। चलिए इस सीट को अपने सामने करते हैं। एक एक क्वेश्चन दोस्तों आप लोग कॉन्स्टेट होकर सॉल्व करेंगे। पहला क्वेश्चन है, बंगाल के प्रथम गवर्नर कौन थे? करेक्ट आंसर होगा रॉबर्ट क्लाइव। नेक्स्ट, सत्रह सौ पैंसठ में बंगाल में द्वैध शासन प्रणाली किसने लागू की थी? तो भी रॉबर्ट क्लाइव। नेक्स्ट, बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो वारेन हेस्टिंग्स थे। और रेगुलेटिंग एक्ट कब पारित हुआ था? करेक्ट आंसर होगा सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में। क्रम से चीजें कंप्लीट की गई दोस्तों। सबसे पहले आप लोग गवर्नर देखेंगे, फिर गवर्नर जनरल देखेंगे, फिर वायसराय देखेंगे। आगे बढ़िएगा, क्वेश्चन आपका, रेगुलेटिंग एक्ट किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में पारित पारित हुआ था? तो वारेन हेस्टिंग्स के। नेक्स्ट, किसके कार्यकाल में कलकत्ता में उच्चतम न्यायालय की स्थापना हुई थी? तो भी वारेन हेस्टिंग्स के। आगे बढ़ेंगे, किस ब्रिटिश शासक ने भारत में पुलिस प्रशासन की शुरुआत की थी? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। और बंगाल में स्थायी बंदोबस्त आपका सुपर क्वेश्चन को किसने लागू किया था? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने ही। नेक्स्ट, भारत में सिविल सेवा के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? लॉर्ड कॉर्नवालिस को। आगे बढ़ेंगे, बंगाल का शेर उपनाम से किस गवर्नर जनरल को जाना जाता है? तो लॉर्ड वेलेजली को। आगे बढ़ेंगे, भारत के पहले गवर्नर जनरल, अब भारत की बात हो रही है, पहले बंगाल के गवर्नर की बात हुई, फिर बंगाल के गवर्नर जनरल, अब भारत के गवर्नर जनरल। तो भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड विलियम बेंटिक थे। नेक्स्ट, किसने सती प्रथा को समाप्त करने के लिए कानून बनाया था? तो लॉर्ड विलियम बेंटिक ने ही। पूरी तरह से आप प्रिपेयर रहेंगे। आगे बढ़िएगा, अगला क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है दोस्तों, राज्य हड़प नीति यानी कि व्यक्तिगत सिद्धांत किस गवर्नर जनरल ने अपनाई थी? तो लॉर्ड डलहौजी ने। नेक्स्ट, किसने अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में भारत में लोक निर्माण विभाग की शुरुआत की थी? तो लॉर्ड डलहौजी ने ही। आगे बढ़ेंगे, पहली बार डाक टिकट किसके शासनकाल में जारी किया गया था? तो लॉर्ड डलहौजी के ही। और किस गवर्नर जनरल को भारतीय रेलवे के पिता के रूप में जाना जाता है? तो लॉर्ड डलहौजी को ही। आगे बढ़ेंगे, भारत का पहला ब्रिटिश वायसराय कौन था? तो लॉर्ड कैनिंग थे। नेक्स्ट, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड कैनिंग ही थे। नेक्स्ट, किसके कार्यकाल में अठारह सौ छप्पन में हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम पारित हुआ था? तो लॉर्ड कैनिंग के ही। नेक्स्ट, भारत में पहली जनगणना अठारह सौ बहत्तर में हुई थी, आप लोग जानते हैं। किस गवर्नर जनरल के शासनकाल में हुई थी? तो लॉर्ड मेयो के ही। अभी हम लोग इसको सॉल्व किए हैं। नेक्स्ट, अठारह सौ अठहत्तर में किसके कार्यकाल में वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट पारित किया गया था? तो लॉर्ड लिटन के ही। नेक्स्ट, भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक किसे माना जाता है? तो लॉर्ड रिपन को ही। ये भी क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर चुके हैं दोस्तों, किसमें? पंचायती राज व्यवस्था में। नेक्स्ट, किस वायसराय के कार्यकाल में वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट अठारह सौ अठहत्तर को रद्द किया गया था यानी निरस्त किया गया था? तो लॉर्ड रिपन के। और इल्बर्ट बिल किस वायसराय के द्वारा अठारह सौ तिरासी में पेश किया गया था? तो लॉर्ड रिपन के। देखिएगा सारे क्वेश्चन क्लियर करके दोस्तों आंसर दिए गए हैं ताकि किसी भी तरह से आपको कंफ्यूजन ना रहे। आगे बढ़िएगा, पॉइंट है आपका अठारह सौ बयासी के भारतीय शिक्षा आयोग की नियुक्ति किसके द्वारा की गई थी? लॉर्ड रिपन के। नेक्स्ट, लॉर्ड रिपन से बहुत सारे क्वेश्चन आपके बने हैं। आगे बढ़ेंगे, भारत में नियमित जनगणना अठारह सौ इक्यासी में किस वायसराय के कार्यकाल में हुई थी? तो लॉर्ड रिपन के। आगे बढ़ेंगे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस वायसराय के कार्यकाल में हुई थी? तो लॉर्ड डफरिन के। और उन्नीस सौ पाँच में बंगाल का विभाजन किस गवर्नर जनरल के द्वारा किया गया था? तो लॉर्ड कर्जन के। आगे बढ़ेंगे, प्रथम विश्व युद्ध जो कि चौदह से उन्नीस तक चला था, यानी कि उन्नीस सौ चौदह से लेकर उन्नीस सौ उन्नीस के समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? तो लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय थे। नेक्स्ट, किस गवर्नर जनरल के द्वारा बंगाल के विभाजन को रद्द किया गया था? तो लॉर्ड हार्डिंग के। नेक्स्ट, जलियांवाला बाग हत्याकांड किस वायसराय के कार्यकाल में हुआ था? तो लॉर्ड चेम्सफोर्ड के। और सन 1919 में रालेट एक्ट किसके कार्यकाल में पारित हुआ था? तो लॉर्ड चेम्सफोर्ड के। आगे बढ़ेंगे, भारत में खिलाफत आंदोलन किसके शासनकाल में शुरू हुआ था? तो लॉर्ड चेम्सफोर्ड के ही। नेक्स्ट, साइमन कमीशन का आगमन किस वायसराय के कार्यकाल में हुआ था? तो लॉर्ड इरविन के। गांधी इरविन समझौते को और किस रूप में जाना था? तो दिल्ली समझौता। और गांधी इरविन समझौता हुआ कब था दोस्तों? तो 5 मार्च 1931 को ध्यान रखेंगे आप लोग। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, आप लोग कंप्लीट करेंगे। सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत किस वायसराय के कार्यकाल में हुई थी? तो लॉर्ड इरविन के। नेक्स्ट, भारत शासन अधिनियम जो कि 1935 में पारित हुआ था किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में? तो लॉर्ड वेलिंगटन के। नेक्स्ट, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान भारत के वायसराय कौन थे? तो लॉर्ड लिनलिथगो थे। और क्रिप्स मिशन किस वायसराय के शासनकाल में आता? तो लॉर्ड लिनलिथगो के ही। आगे बढ़ेंगे, भारत का अंतिम ब्रिटिश वायसराय, अंतिम की बात हो रही है तो अंतिम ब्रिटिश वायसराय कौन था? लॉर्ड माउंटबेटन थे। नेक्स्ट, किस योजना के आधार पर भारत का विभाजन हुआ था? तो लॉर्ड माउंटबेटन के ही, आप लोग जानते होंगे। और लास्ट क्वेश्चन यहाँ से बनता है, स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? तो चक्रवर्ती राजगोपालाचारी थे। इस फैक्ट दोस्तों, इस टॉपिक को आप लोग यहाँ तक पूरी तरह से कंप्लीट रखेंगे। पीडीएफ के लिए हमारा व्हाट्सअप नंबर लगा हुआ है। बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग अगले टॉपिक्स की ओर। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने है, देखेंगे किस टॉपिक से रखा गया है। क्वेश्चन है हमारा, महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ पर दिया था? करेक्ट आंसर होगा सारनाथ ऋषिपत्तनम में। क्वेश्चन का टॉपिक क्या दोस्तों आपका? बौद्ध धर्म से आपका क्वेश्चन है। आप जानते हैं दोस्तों आपका सुपर टॉपिक है, ट्रेंडिंग टॉपिक है। बहुत सारे क्वेश्चंस, बहुत सारे फैक्ट यहाँ से निकलते हैं जो कि आपके एग्जाम में कंटिन्यू पूछे जाते हैं। तो सब कुछ ए टू जेड पूरी तरह से कंप्लीट करके सीट आपके सामने लगा दी गई है। इस सीट को आपको अच्छे से प्रिपेयर करने हैं। चलिए शुरू करते हैं हम लोग। क्वेश्चन था हमारा, महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ पर दिया था? करेक्ट आंसर होगा सारनाथ ऋषिपत्तनम में। आप एक एक पॉइंट को दोस्तों आप लोग कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करेंगे। पहला पॉइंट है हमारा, गौतम बुद्ध का जन्म कपिलवस्तु के निकट लुम्बिनी में पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था। नेक्स्ट, इनके पिता का नाम शुद्धोधन था जो कि शाक्यगण के प्रधान थे, और माता का नाम दोस्तों महामाया था जो कि कोलीगण की राजकुमारी थी। आगे बढ़ेंगे, महात्मा बुद्ध की पत्नी का नाम यशोधरा और पुत्र का नाम राहुल था। पूरी तरह से आपको प्रिपेयर रखने हैं। आगे बढ़ेंगे, अगला पॉइंट आपका क्या दोस्तों, महात्मा बुद्ध ने उनतीस वर्ष की आयु में गृह त्याग किया, जिसे बौद्ध ग्रंथों में महाभिनिष्क्रमण के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट, महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति 35 वर्ष की अवस्था में उर्बेला निरंजना नदी के किनारे हुई थी। आगे बढ़ेंगे, महात्मा बुद्ध ने मल्ल गणराज्य की राजधानी कुशीनारा, जिसे वर्तमान कुशीनगर कहा जाता है, में चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में अस्सी वर्ष की अवस्था में शरीर त्याग दिया, जिसे बौद्ध ग्रंथों में महापरिनिर्वाण के नाम से जानी जा, जाना जाता है या कहा जाता है। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश सारनाथ ऋषिपत्तनम में दिया, जिसे बौद्ध ग्रंथों में धर्मचक्र प्रवर्तन के नाम से जाना जाता है। आगे बढ़ेंगे, बौद्ध धर्म अनीश्वरवादी तथा अनात्मवादी है, दोनों ध्यान रखेंगे। बुद्ध हो गया, संघ हो गया और धम्म, ये तीनों मिला के दोस्तों बौद्ध धर्म के त्रिरत्न कहलाते हैं, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट, बौद्ध ग्रंथों में सुत्त पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक को सामूहिक रूप से त्रिपिटक कहा जाता है, ये जरूर ध्यान रखेंगे। तीनों पिटक के नाम ध्यान रखेंगे ताकि क्वेश्चन का ट्रेंड अलग कर दिया जाए। दोस्तों निम्न में से कौन सा त्रिपिटक का खंड नहीं, भाग नहीं, अंग नहीं है। ऐसे में अगर आप तीनों पिटक के नाम याद नहीं रखते तो आप क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाएंगे। और त्रिपिटक की भाषा क्या थी, वो पाली भाषा थी। महात्मा बुद्ध ने अपने उपदेश भी पाली भाषा में दिए थे, ध्यान रखेंगे आप लोग। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट है दोस्तों आपका, कालांतर में कनिष्क के शासनकाल में बौद्ध धर्म का विभाजन हीनयान तथा महायान दो शाखाओं में हो गया। हीनयान शाखा के अनुयायियों ने गौतम बुद्ध के मूल उपदेशों को स्वीकार किया, जबकि महायान शाखा के अनुयायियों ने बुद्ध की मूर्ति पूजा का प्रचलन शुरू किया। पूरी तरह से आप प्रिपेयर रहेंगे। यही कारण है दोस्तों अपने वीडियोस में ऑप्शन यानी विकल्प नहीं लगाते। विकल्प से सारी चीजें आपकी एक साथ कभी क्लियर नहीं हो सकती, केवल कंफ्यूजन क्रिएट होगा और टाइम टेकिंग हो जाएगा। अब आप जानते हैं दोस्तों बौद्ध धर्म में चार महासंगीतियों का आयोजन किया गया था, उनको आप लोग कलेक्ट करेंगे तो बौद्ध धर्म की महासंगीतियां देखेंगे। प्रथम बौद्ध संगीति की बात की जाए तो इसका आयोजन तीन सौ चार सौ दोस्तों तिरासी ईसा पूर्व में कहाँ पे राजगृह में अजातशत्रु के शासनकाल में की गई थी। नेक्स्ट, द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में वैशाली में कालाशोक के शासनकाल में हुई थी। तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन दोस्तों दो सौ पचास ईसा पूर्व में पाटलिपुत्र में अशोक के शासनकाल में की गई थी। और चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन अट्ठानबे ईसा पूर्व में कुंडलवन में कनिष्क के शासनकाल में की गई थी, ध्यान रखेंगे। अब चार बौद्ध संगीतियों का जो आयोजन दोस्तों वो किनकी अध्यक्षता में की गई थी ये भी पूछा था, इसको भी आप लोग कलेक्ट करेंगे। तो बात की जाए प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन महाकश्यप की अध्यक्षता में हुई थी। द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन दोस्तों सर्वकामी या सब्बाकामी की अध्यक्षता में हुई थी। तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन मोगलीपुत्तिस की अध्यक्षता में हुई थी। और चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन वसुमित्र की अध्यक्षता में हुई थी। इस टॉपिक को आपको यहाँ तक पूरी तरह से कंप्लीट रखने हैं। पीडीएफ के लिए दोस्तों ये हमारा व्हाट्सअप नंबर लगा हुआ है। बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग अगले टॉपिक्स की ओर। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने है, देखेंगे किस टॉपिक से रखा गया। क्वेश्चन है हमारा, खजुराहो मंदिर भारत के किस राज्य में स्थित है? करेक्ट आंसर होगा छतरपुर, मध्य प्रदेश में। क्वेश्चन का टॉपिक है दोस्तों, भारत के जो प्रमुख दोस्तों मंदिर एवं इमारतें आपके एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं दोस्तों। लोकेशन हमें बताने होते हैं कि कौन से मंदिर या इमारतें दोस्तों भारत के किस राज्य में स्थित है। तो सब कुछ कंप्लीट करके सीट आपके सामने लगा दी गई है, अच्छे से आपको प्रिपेयर करने हैं। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन था हमारा, खजुराहो मंदिर भारत के किस राज्य में स्थित है? करेक्ट आंसर होगा छतरपुर, मध्य प्रदेश में। चलिए इस सीट को थोड़ा सा अपने सामने करते हैं, देखिएगा। अब एक तरफ भारत के प्रमुख इमारतों एवं मंदिरों के नाम दे गए हैं, दूसरी तरफ संबंधित राज्यों के शासित प्रदेश के नाम दे गए हैं। बात की जाए दोस्तों अजंता एवं एलोरा गुफा जो कि औरंगाबाद महाराष्ट्र में स्थित है। अब यहाँ पे आपको एग्जैक्ट लोकेशन जरूर ध्यान रखने हैं, औरंगाबाद यही ज्यादा आपके ऑप्शन में आता है दोस्तों, तो आप एग्जैक्ट लोकेशन के साथ इसको दोस्तों प्रिपेयर रखेंगे। नेक्स्ट शांति निकेतन दोस्तों ये बीरभूम पश्चिम बंगाल में स्थित है, बीरभूम जरूर ध्यान रखिए। एलिफेंटा गुफा दोस्तों मुंबई महाराष्ट्र में, सांची का स्थान रायसेन मध्य प्रदेश में। अब रायसेन आपके ऑप्शन में ज्यादा आ जाता है। लिंगराज मंदिर दोस्तों भुवनेश्वर ओडिशा में है। सूर्य मंदिर जिसे काला पैगोडा के नाम से भी जाता है कोणार्क ओडिशा में है। दक्षिणेश्वर काली मंदिर आपका कोलकाता पश्चिम बंगाल में, ध्यान रखेंगे आप लोग। आगे बढ़ते हैं।
अगला हमारा क्या दोस्तों, सोमनाथ मंदिर मोस्ट इंपॉर्टेंट, जो कि गिर सोमनाथ गुजरात में स्थित है। कैलाश मंदिर एलोरा महाराष्ट्र में स्थित है। त्र्यंबकेश्वर मंदिर ये नासिक महाराष्ट्र में स्थित है। महाबलेश्वर मंदिर आपका महाराष्ट्र में स्थित है। दिलवाड़ा जैन मंदिर दोस्तों माउंट आबू राजस्थान में स्थित है। ब्रह्मा मंदिर पुष्कर राजस्थान में स्थित है। रामेश्वरम मंदिर आपका तमिलनाडु में स्थित है। मीनाक्षी मंदिर मोस्ट इंपॉर्टेंट जो कि मदुरई तमिलनाडु में स्थित है, ध्यान रखेंगे आप लोग। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला आपका क्या है, बृहदेश्वर मंदिर जो कि तंजावुर तमिलनाडु में स्थित है। नटराज मंदिर चिदम्बरम तमिलनाडु में स्थित है, ध्यान रखेंगे। वेंकटेश्वर मंदिर आपका तिरुपति दोस्तों आंध्र प्रदेश में स्थित है। जगन्नाथ मंदिर पुरी ओडिशा में स्थित है। वैष्णो देवी मंदिर आप लोग जानते हैं जम्मू कश्मीर में स्थित है। खजुराहो मंदिर दोस्तों ये छतरपुर मध्य प्रदेश में स्थित है। इतना यहाँ तक आप लोगों को पूरी तरह से प्रिपेयर रखने हैं। पीडीएफ के लिए दोस्तों ये हमारा व्हाट्सअप नंबर लगा हुआ। बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग अगले टॉपिक्स की ओर। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने है, देखेंगे किस टॉपिक से रखा गया है। क्वेश्चन है हमारा, एनीमिया रोग किसकी कमी से होता है? करेक्ट आंसर होगा आयरन की कमी से। क्वेश्चन का टॉपिक क्या दोस्तों आपका, जनरल साइंस में जो आपका सबसे बेटेस्ट का टॉपिक है आपका बायो का टॉपिक, वहां से क्वेश्चन उठाया गया और मोस्ट ऑफ दोस्तों बायो के क्वेश्चंस को कलेक्ट करके सीट आपके सामने लगाई गई है। एक एक क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए पूरी तरह से सुपर हो सकते हैं। हर क्वेश्चन को आप लोग कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करेंगे। चलिए शुरू करते हैं हम लोग। क्वेश्चन था हमारा, एनीमिया रोग किसकी कमी से होता है? करेक्ट आंसर होगा आयरन की कमी से। आप चलिए दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। पहला क्वेश्चन है आपका, टिक्का रोग किस फसल से संबंधित है? करेक्ट आंसर होगा मूंगफली से। नेक्स्ट, रेड राट रोग किस फसल से संबंधित है? करेक्ट आंसर होगा गन्ना से। आगे बढ़ेंगे, अंगूर लता किस फसल की प्रजाति है? तो ये टमाटर की है। और कुफरी चमत्कार किस फसल की प्रमुख प्रजाति है? तो ये आलू की है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट, भारत में सबसे ज्यादा उत्पादन किस फसल का होता है? तो धान का होता है। और भारत में धान की सबसे अधिक खेती किस राज्य में होती है? तो पश्चिम बंगाल में होती है। वह गन्ना का लाल सड़न रोग किसके कारण होता है? तो ये फफूंदी के कारण होता है। पूरी तरह से आपको प्रिपेयर रखने हैं। आगे बढ़ेंगे दोस्तों, अगला क्वेश्चन है हमारा, हाइड्रोपोनिक्स क्या है दोस्तों? तो बिना मृदा के पौधों की खेती है। नेक्स्ट, फूल गोभी यानी कॉलीफ्लावर का कौन सा भाग खाया जाता है? तो पुष्पक्रम है। नेक्स्ट, ट्रक फार्मिंग क्या है? तो व्यापारिक स्तर पर सब्जियों की खेती है। आगे बढ़ेंगे, पकने पर टमाटर का रंग किसकी उपस्थिति के कारण लाल हो जाता है? तो लाइकोपिन के। नेक्स्ट, नारियल का खाने योग्य भाग होता है तो भ्रूणपोष है। लीची फल का खाने योग्य भाग होता है तो वो दोस्तों एरिल है। नेक्स्ट, नाशपाती यानी पियर का कौन सा भाग खाया जाता है? तो गूदेदार पुष्पासन है। आगे बढ़ेंगे, पौधे के किस भाग से काफी प्राप्त होती है? तो बीजों से। और दोस्तों कुनैन प्राप्त होता है सिनकोना की छाल से। आगे बढ़ेंगे हम लोग, अगला क्वेश्चन आपका क्या है? दालचीनी पेड़ के किस भाग से प्राप्त होती है? तो छाल से। नेक्स्ट, तारपीन का तेल प्राप्त किया जाता है चीड़ से। अफीम पौधे के किस भाग से प्राप्त होती है? तो फूल से। नेक्स्ट, पौधे में वाष्पोत्सर्जन की क्रिया किसमें होती है? पत्तियों से होती है। प्राकृतिक वर्ण का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? डार्विन ने। और वंशागत के नियमों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो आनुवंशिकी कहा जाता है। नेक्स्ट, जनसंख्या का अध्ययन क्या कहलाता है? डेमोग्राफी। विकास का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? चार्ल्स डार्विन के द्वारा। रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? लुई पाश्चर ने। और नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत किसने दिया था? चार्ल्स डार्विन ने। नेक्स्ट, मनुष्य के शरीर में सबसे लंबी कोशिका होती है तंत्रिका कोशिका। डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल किसने दिया था? वाटसन तथा क्रिक ने। और जैव विकास को सर्वप्रथम किसने समझाया था? तो लैमार्क ने। पूरी तरह से आप ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन आपका क्या है? उत्परिवर्तन यानी कि म्यूटेशन के सिद्धांत के जन्मदाता थे तो डी व्रीस थे। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन है प्रवाल यानी कोरल्स क्या है? तो एक समुद्री जीव है। रेशम के कीड़े पालने को कहते हैं सेरिकल्चर। पित्त यानी कि बाइल कहाँ पर जमा होता है? पित्ताशय में। पेसमेकर का संबंध किससे? हृदय से। और पेसमेकर का कार्य क्या है? तो दिल की धड़कन प्रारंभ करना। नेक्स्ट, रक्त का शुद्धिकरण कहाँ पर होता है? किडनी में होता है। रक्त में लाल रंग किसके कारण होता है? हीमोग्लोबिन के कारण। शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है? ऑक्सीजन का परिवहन करना। आगे बढ़ेंगे, मानव शरीर में लाल रक्तकण का निर्माण कहाँ होता है? अस्थिमज्जा में। और सफेद रक्तकण यानी कि डब्ल्यूबीसी का मुख्य कार्य है रोग प्रतिरोधक क्षमता धारण करना। नेक्स्ट, कौन सा रक्त समूह सर्वग्राही, ये भी ध्यान रखेंगे, ए बी है। और कौन सा रक्त वर्ग दोस्तों सर्वदाता है? तो वो है ए टू जेड हम लोग कंप्लीट करते हैं जहां से भी क्वेश्चंस उठाया जाता है। अगला है सेरेब्रम किससे संबंधित है? मस्तिष्क से है। और एलिजा परीक्षण किस रोग की पहचान के लिए की जाती है? तो एड्स की पहचान के लिए की जाती है, ध्यान रखेंगे। आगे बढ़िएगा, अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों आपका? जीन शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? जोहानसन ने। आलू का खाने योग्य भाग कौन सा होता है? तो तना है। हाइड्रोफोबिया रोग किसके द्वारा उत्पन्न होता है? तो विषाणु के द्वारा। और डायनासोर क्या थे? तो मैसोजोइक सरीसृप थे। नेक्स्ट, एनीमिया रोग किसके कमी से होता है? आयरन की कमी से। वायु प्रदूषण में सर्वाधिक हानिकारक गैस है कार्बन मोनोऑक्साइड। और लास्ट क्वेश्चन इस सीरीज का हमारा, पीलिया रोग में शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो यकृत है, ध्यान रखेंगे आप लोग। तो दोस्तों यहीं पे इस वीडियो को हम विराम देना चाहेंगे। हालांकि और भी टॉपिक्स अगर करंट भी ऐड करते हैं तो आपका दोस्तों वीडियो लंबा खिंच जाएगा। तो मिलते हैं दोस्तों हम आपको अपने अगले वीडियोस में। Thanks for watching.